यहां ब्रम्हांद बहुत बड़ा है इसमें करोडो तारे ग्रह और उब्ग्रह आ दी हैं और वज्यानिकों के मताबिक सिर्फ एक ब्रम्हांद नहीं है बलकि अनेकों ब्रम्हांद मोजूद हैं जिन में अनेको ग्रह और उपग्रह हैं और इन ब्रह्मांड में अनेको विचित्र तरह के ग्रह हैं उनमें से हम आपको एक ग्रह 55 कैंकरी E के बारे में बताएंगे जिसे दा डाइमंड प्लैनेट कहा जाता है इस प्लैनेट की खोज नासा द्वारा 2004 में की गई थी महिलाएं ये बात सुनकर काफी खुस होंगी कि हीरो से बना एक प्लैनेट क्योंकि आज हीरो की कीमत बहुत अधिक है पर खुस होने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि यह प्लैनेट प्रत्वी से 40 लाइट येर की दूरी परिस्थित है जहां अभी के समय में जाना ना मुंकिन है इस ग्रह का एक तिहाई हिस्सा डायमंड का बना हुआ है 55 कैंकरी प्रत्वी से 2 गुना बड़ा है इसका द्रव्यमान प्रत्वी के द्रव्यमान से 8 गुना जादा है इसकी सतह पानी और ग्रेनाइट की नहीं बलकि ग्रेफाइड और हीरो से ढखी हुई है इसका द्रव्यमान बहुत अधिक होने के कारण सारा का सारा कारबन हीरो में परवर्तित हो गया है अर्थात जब हम किसी कोईले को उची द्रव्यमान में रखते हैं हजारो साल बाद वह कोईला हीरा बन जाता है 55 कैंकरी ए का द्रव्यमान तो प्रत्वी के द्रव्यमान से 8 गुना अधिक है इसलिए सारा का सारा कोईला डाइमंड में परवर्तित हो गया है दोस्तो अगर आपको हमारी बताई हुई जानकारी अच्छी लगी है तो कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सेयर करें ताकि इसकी जानकारी और लोगों को भी प्राप्त हो सकें जै हिंद